तुर्पदेश के गौतम बुद नगर की SDM दुर्गा शक्ती नाकपाल के निलंबन पर विवाद दिन बर दिन बढ़ता जा रहा है सवार उठ रहे हैं कि इमानतर अधिकारियों को जान बूच कर दवाप में निशाना क्या बनाया जा रहा है कल हाई कोट में भी इसी मामरे से जुड़े अवैद खानन और उस पर हुई कारवाई की जानकारी मागी है जी हाँ आईएस अधिकारी और गौतम बुध नगर की स्टिम दुर्गा शक्ति नाकपाल के निलंबन की असली वजह यही थी और ये बयान ही आज हमारे सिस्टम की अगली हकिकत भी है दरसल दुर्गा नाकपाल ने जिस तरह से यमुना और हिंडन नदी में हो रहे अवैद खानन पर लगाम लगा कर अवैद खानन माफिया पर नकेल कसी थी वो अवैद खानन माफिया और उनके सरपरस्तों को मनजूर नहीं था एक अंग्रेजी अख़वार के मताबिक अवैद खानन से सबसे बड़ा नुक्सान नरिंडर भाटी की करीबी ओमेंदर खारी को हो रहा था और उनके कई वाहन दुर्गा नाकपाल ने सब करवा कर एपाई यार दर्ज करा दी थी इसी से नाराज नरिंडर भाटी ने अपने द्यसूप का इस्तेमाल किया आना कि भाटी इन आरुपों से इंकार कर रहे हैं हमने कोई नहीं कहा कि हमने कराया हमने कोई मेशब्द का प्रियोग नहीं किया हमने केवल ये कहा कि जब यहां माहौल बिगड़ता हुआ हमने देखा तो हमने साशन को सूचना दी और साशन ने उसकी जाच कराई और संग्यान लिया इस सिस्टम की एक और बानगी ये है कि जिस दीवार को गिराने के नाम पर दुर्गा नाकपाल को सस्पेंट किया गया डीम की रिपोर्ट के मताबिक वो आदेश दुर्गा नाकपाल ने दिया ही नहीं था लेकिन सवाल साख का बन गया है तो फिर अब डीम साहब पर भी सरकार के खिलाफ जाने की वज़े से कारवाई की तलवार लटक गई है एक्शन जिलाधिकारी का जो उनके सर्विस कोड़ पेंड़ट है उसके बहुत खिलाफ है इसलिए हमने कल विदाइक विदिशा से कहा था कि जिलाधिकारी का भी तुरंत निलंबन होना चाहिए और बहुत सख्त कारवाही होना चाहिए जिस अवैद खनन को रोगने की गाल दुर्गा नाकपाल पर किरी है वो कोई छोटा मोटा खेल नहीं है नोईडा और ग्रेटर नोईडा में अवैद खनन का कारुबार तकरीबन 300 से 500 करोड का है यहां से रोजाना 2500 से साले 300 ट्रक रेट का अवैद खनन होता है अगर इसका लाइसेंस होता तो सरकार को 100 करोड का राजस हो मिलता दुरगा नाकबाल के आने के बाद जिनिवरी से अब तक 102 FIR डर्ज हुई है 121 लोग गिरफतार हुए है और 42 डंपर और 48 ट्रेक्टर के अलावा 124 दूसरे वहान जब्द किये गए है जाहिर है इतने बड़े कारोबार के हिस्सेदार बहुत बड़े बड़े लोग होते है अब ये पूरा मामला इलावाद हाई कूर्ट पहुँचा है जहां पर केंद्र और राजसरकार दोनों को पूरे प्रक्राण पर सफाई देनी होगी मानियू चिनाले ने राजसरकार से ये भी जवाब मांगा है कि दुर्गा सक्ति नाकपाल ने इलीगल माइनिंग में कितने डंपर को सीच किया कितने लोगं के खिलावे फायार किया फैलहाल तो सभी राजनेतिक दल दुर्गा नाकपाल के साथ है लेकिन कब तक ये पता नहीं क्योंकि सियासत बदलते देर नहीं लगती बात ये अब साबित हो चुकी है कि सैंड माफिया कितना मजबूत हो चुका है यूपी सरकार में जो आजम खान साहब का बयान है वो लोक तांत्रिक है और वो कही न कहीं बता रहा है कि किस तरीके से सपा की सरकार चले दरसल आज का सिस्टम इतना भ्रष्ट हो गया है कि इमानदार अधिकारियों को या तो अपनी जान से हाथ धोना पड़ता है या फिर दुर्गा की तरह सिस्टम का शिकार होना पड़ता है हर्याना की I.S. आफिसर अशोक घिमका को तो यही सिस्टम 40 बार ट्रांसफर कर चुका है मतिपदेश में अवैद घनन रोकनी के लिए I.S. आफिसर नरेंदर सिंग की हत्या भी इसी सिस्टम की वज़े से हुई यह घटनाएं और उस पर सरकारों और राजनितिक दलों के गहर जिम्मेदाराना बयान यह बताने के लिए काफी है कि यह सिस्टम उनकी ही मर्जी से चलेगा फिर चाहे वो घलत हो या सही अगर सुप्रीम कोर्ट और सूचना आयोग जैसे महकमों ने इमाकत की तो वो पुरा सम्मेदान ही बदल डालेंगे समय के लिए तेरो रिपोर्ट